ये सुनने को या मानने को तैयार नहीं कि harak singh rawat इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा आश्चर्य होगा। और आपके पॉलिटिकल करियर का क्या होगा?
कोई बात नहीं, पॉलिटिकल कैरियर के चुनाव लड़ने से थोड़ी होना है। अब मैं भी एमएलए के चुनाव लड़ लड़ के आठ चुनाव लड़ चुका हूँ, आप सोचो ना, आठ एमएलए चुनाव लड़ा हूँ, तो कितने चुनाव और लड़ाना चाह रहे हो?
नहीं, पर बात ये आती कि कई मुख्यमंत्रियों के लिए टेंशन बनने वाले हरि-, harak singh rawat, हरीश रावत के लिए टेंशन बने, त्रिवेंद्र सिंह रावत के लिए टेंशन बने, और वो अगर कह दें कि नहीं मैं चुनाव नहीं लड़ता, ये बात स्वीकार नहीं हो रही सर। मन है आपका
मैं किसी के लिए टेंशन नहीं हूँ, लोग खुद ही टेंशन पाल लेते हैं। मैं तो सबके साथ सौहार्दपूर्ण ढंग से रहना चाहता हूँ, और लेकिन ये जरूर है कि काम कराना चाहता हूँ, जुनून है और वो मैं उसके साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करता हूँ।
नहीं,
अपने जुनून के साथ विकास के मुद्दों पे, नौजवानों के काम के लिए।
नहीं, पर सत्ता से दूर कैसे रह जाएँगे harak singh rawat? बात ये है, अगर congress सत्ता में आ जाती है तो आप सिर्फ पार्टी के साथ चल लेंगे, आपको इतना आसान लगता है सर ये वाला?
हाँ ठीक है, अच्छा है ना, कोई जरूरी कि रोज सरकार में रहूँ मैं। अब बहुत हो गया सरकार में, तीस साल लोग सरकारी नौकरी में नौकरी नहीं कर पाते, मैं तीस साल मंत्री के रूप में हो गया। आप सोचो बीस साल मैं यमुना कॉलोनी में हूँ, ठीक है, जब से राज्य बना मैं सरकारी निवास में हूँ, उससे पहले यूपी में सरकारी निवास में था, नाइन्टी वन में मिनिस्टर हो गया था, फिर मायावती के साथ खादी ग्रामोद्योग बोर्ड का चेयरमैन रहा, तभी सरकारी पद था, नाइन्टी थ्री में दोबारा विधायक था, फिर वो राज्य बनने के बाद बीस साल से लगातार मंत्री, विपक्ष का नेता, मंत्री, मंत्री, मंत्री। अभी कितनी बार ये स्क्वायर होता है।
पर सर कई विश्लेषक ये भी मानते हैं कि harak singh rawat आखिरी में चौंकाएँगे जरूर, क्योंकि अभी भी तीन दिन बाकी है और कभी भी हो सकता है कि harak singh rawat जाके चौबट्टा खाल से अपना नामांकन दाखिल कर दे या पार्टी कहे कि आप वहाँ से इलेक्शन लड़िए, तो इसलिए सतपाल महाराज वहाँ खासे टेंशन में है। तो आपको लगता है कि आपके लिए वो सीट छोड़ी गई है?
<coughs> ये पार्टी को तय करना है। मैंने देखे किसी से कुछ नहीं कहा। अब मैं महाराज जी अभी तो जब टिकट हुआ ही नहीं तो अभी तो आराम से क्यों टेंशन कर रहे हैं, ज्यादा टेंशन करने की जरूरत ही नहीं है। और राजनीति है, अब आना लड़ भी जाऊँगा मैं तो क्या हो गया, दो, दो दिग्गजों में एक तो एक जीतेगा एक हारेगा, दो, दो टीमें खेलती हैं तो हर ये जरूरत थोड़ी कि आ, हर बार जीत ही जीत होती है। इस बार अगर मुझे लड़ा दिया पार्टी ने और आ, मैं जीत गया तो क्या हो गया, महाराज जी हार जाएँगे तो क्या हो गया, कोई नुकसान तो है नहीं। राजनीति में तो रहूँगा मैं, घर बैठने वाला थोड़ी हूँ। अभी देखना कि तो इनकी नींद कैसे हराम को खराब करूँगा। अभी अभी तो लड़ाई, अभी तो जंग शुरू हुई ना, अब तो खेल अभी शुरू हुआ है। ये मेरे खिलाफ तरह तरह की चीजें करेंगे, बहुत सारी चीजें होंगी, और मैं जो है तो षड्यंत्रों से और इन सबसे पार पाने की आदत है।
तो ये है, अ, congress नेता harak singh rawat, जिनके साफ तौर पे कहना है कि चुनाव लड़ना है नहीं लड़ना है, ये सारा फैसला पार्टी को करना है, लेकिन BJP के खिलाफ जो असली खेल है वो अब शुरू होगा। कैमरा पर्सन भरत शर्मा के साथ दीपांकर भट्ट, न्यूज़ 18 देहरादून।